तो flag and pole pattern normally कैसे बनता है यह अपना pole है यहां से लेके यहां तक और यह यहां पर अपना flag है प्लैक का जब भी breakout होता है फिर से हमें यह target देता है और target कितना देता है जितना हमारा यह pole होगा उतना बड़ा हमें यह target देगा तो यह देख सकते हो exactly उतना ही हमें यहां पर target मिल चुका है